हमने reverse gear लगाना था from baggers to choosers और आज भी हम baggers हैं, खुदा जाने हम choosers कब बनेंगे ये सब कुछ हमारे अपने उपर है, ना ये खाकी है, ना ये नारी है ये सब कुछ हमारे अपने उपर, मैं कहा जाओ पार के भटी में जाओ, जाके अपनी ऐसी तैसी कराओ लड़ने और मरने से हम नहीं डरते, हमारा तो इमान ही है कि असल जिन्दगी ही मौत के बाद शुरू होती है अक्सर आपने पाकिस्टानियों के मुझसे ये जरूर तुना गाओ कि हम जिन्दा कौम है, हम आस्मानी कौम है, हम जज़वे वाली कौम है हम इमामी कौम है, हम सबसे इमानदार है, सबसे ज़्यादा वफादार है और हम ये है, हम वो है, हम फलाना है, हम ढिकना है पतलब जितनी बड़ी बड़ी चोड़ सकते हैं उतनी छोड़ते रहते जुबानी शपूगे तो ये बड़े बड़े चोड़ते हैं तो वो पाकिस्तानी मुसल्मान है और ये बनते हैं इसलाम के सबसे बड़े ठेकेदार इनको लगता है कि इसलाम हमारी वज़े चल रहा है तो इनके इसलामी मुलक के अंदर ही आप देखे किस तरीके से इसलामी लोगों को मौमिनों को लूटा जा रहा है पाकिस्तान और देखते हैं किया तंच nimmt को चले वाप लोगों मुझे बताएं रमजान आता है आपको भी पता होगा सुना होगा कि दुनिया के दूसरे कंट्रीज हैं कुछ ना कुछ रिलीफ देते हैं मुसल्मानों को रमजान को लेकर पाकिस्टान में रिलीफ दिया गया या रमजान आने पर शबसेंगा वाट वहा बाखै ऑन कोई नहीं दिया हैं और चेक एंड बैलनस बिल्कुल नहीं तो बैस जानवर खाने वाले जानवरों को जानवरों को अगर आटा मिल रहा है तो क्या दिक्कत है मेरे भाई खालो ना जननती को मेरे भाई खालो ना यह आपका श्टाल है जी अच्छाइए बताओ ये किस तरीके से यह देड़ सोरुपे किलो प किलो ने अब ही अगर आपको बताओं कि रमजान स्टांट होने से ठीक एक दिन पहले यह स्टाबरी 203 कृलो थी रमजान में एक सो साथ रुपे भी रहे हैं चेविक किस तरह है वाइट वाले दूसरे वाले कितने गाँ वो पुचे अच्छा दूसरे कंट्रीज अगर हम बात करें इंडिया की हासद और बात करें वहां पी इन चीजों का क्या रेट होगा मुसल्मानों को कैसे रिलीव पूरी दुनिया में मुसलमानों को रिलीफ दिया गया कोई भी कंट्री ले ले लें वहां पे चीजों के जो रेट हैं वो डाउं कर दिये गा है पर पाकिस्तान माशाला वो कंट्री है जहां पे रेट अप कर दिये गए लेकिन हम तो एक इसलामी कंट्री भी है इसके लावा अगर बात करें हमें बड़ा प्यार है इसलाम से तो फिर रमजान से भी प्यार होना चाहिए मुसल्मानों से भी प्यार होना चाहिए क्या वजह है यह जिन्दा कौम सिर्फ दिखाने के लिए है अरे मेरे भाई जिन्दा पहुला चोड़ दो आश्मानी को बोलना चोड़ दो जन्नती को बोलना चोड़ दो ठीक है जब माहिर माहिरमजान ऐसा कोई उकेजन आ जाता है तो रेड्स आसमानों पर यह फुद पहुंचा देते हैं अन्गूर का रेड़ एज यह वाला यह वाला यह 16 लूप किलो जो न्गूर खटे हैं क्या कहना चाहेंगे आप इंडिया से बहुत लोग हमें देखते हैं वहां पे आपके ख्याल में हमारे से कम होगा बहुत कम होगा या हमारे जाए पाक के बात है मैं आज ही फ्रूट खरीद के आया हूँ अंगूर थे 80 रुपे किलो काले अंगूर थे 120 रुपे किलो वह भी बड़ी आवाले और उससे बड़ी आवाले थे 140 रुपे किलो और केले लेके अंदर भी 10-12 पीस आ जाते हैं मेरे ख्याल से मैंने कभी काउंट तो मेरे के लेकिल लेखिे लेकिन केले के साइच पर डिपेंड करता है कि अपर पाकिस्तां के अंदर चेक इन बैलने इस्टेम हैter आज यह जो प्राइश कंट्रOLD क्मिटी즈 हो जए्टीग हो जाये किदरिया की बात रहे हिये श्यान को देखना चाहिए लेकिन हमें यह बताया जाता है ना कि इंडिया में जुलम हो रहा है यह निए बताया जाता है वहां पर रेट के आप उसकी आप उसकी अकानोमी भी तो देखें ना उनको आएंदा 300 साल डिफॉल्ट होने के चांस नहीं है ठीक है और हमारे यहां का सेनेरियो लग गया है तो इंडिय से हमका कमपैरिजन नहीं कर सकते हैं आपने कौन साल मालब आपने को यह अथेंटिक बात किया कि तीन सो सालों डोट के बहुत बड़ी दुनिया की पांच ही बड़ी एकानोमी है को यह रिपोर्ट है कि सोचल मीडिया पर गूगल करें आपको मिल जाएगी आपको मिल जाए किसमें हैं इन से पूचते हैं कि रमजान स्टार्ट होने से पहले यह जो फल है इनकी क्वाले कीमत ही और आज इनकी क्या किमत है असराइव द्रल यह किने जो सेड़े में तो किलो अजिव तो पहले डेड़ सो तो पहले डेड़ सो था रमजान आया वरकत महीना आया मुसल्मानों का महीना तो रेट बाढगे डिवागें तर बॉस्वार ये विकरा सोर पे सारी बंदान रोग बिंदाँ था कर दिया कि भर मतलब रमजान में थाइब यह मुसल्मान है यह नाम खराब हो रहा है अच्छा मॉशिद किसी से बात करते हैं असलालेकूम का नाम मुहम्मद अज़ीम काम काम लेकर लेंगे भई इतना महँगा पहले 050-000-0-500-000-1 डावरी बेचिया तीन दिन पहले क्या वजह है कि दो दीन पहले तीन दीन पहले यही स्टाबरी डेल सो रपर किलो ती आज यह स्टाबरी जो ऑब बता रहे हैं तीन सो रपर किलो तीन सो रुपे किलो मजह क्या दो दिन में डबल क्यों और यह जिन्दा को में देख लीजे कल्टक जो इस्टोवरी डेट सो की बिक्री थे आप तीन सो की बिक्री अब भूके नंगो कुछ तो अपनी अवाम को रिलीफ दो सारा खुदी लूटने में लगे वह हो मैं तुमार और एक शेयर कर दीजिए और कुछ नहीं चाहिए भाईया मुझे आप लोग अपना ख्याल लगे आपके लिए आपके लिए इसे पाकिस्तान से लिटेड विर लात रहता जय हिंद बने वाद राम जैशर राम जैशर राम जैशर राम